आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही लाजवाब, एकदम मज़ेदार और बिल्कुल restaurant style recipe kadai paneer. Kadhai paneer बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। अक्सर हम जब बाहर खाने के लिए जाते हैं और कढ़ाई पनीर ऑर्डर करते हैं तो उनका जो कढ़ाई पनीर होता है बहुत ही लाजवाब होता है, बहुत ही टेस्टी होता है। लेकिन जब हम घर पे बनाते हैं तो उन जैसा बिल्कुल नहीं बनता। लेकिन आज मैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपको सिखाऊंगी और बहुत ही आसानी से। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, मेरे YouTube channel Soni food style में आपका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन भी आप प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कढ़ाई पनीर बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए, उसके लिए मैंने दो शिमला मिर्च ली हैं, जिसको मैंने चौकोर साइज़ में कट कर लिया है। आप चाहे तो ट्रायंगल में या आप जैसी शेप पसंद हो वैसी कर लीजिए। और यहाँ दो मैंने प्याज लिए हैं, इसे भी कट कर लिया है। 200 ग्राम मैंने पनीर लिया है, तीन बड़े टमाटर लिए हैं, दो हरी मिर्च ली हैं, दो मैंने अदरक के टुकड़े और लहसुन के चार कलियाँ ली हैं और कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें लाल मिर्च और इलायची, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, तेज़ पत्ता, एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ जीरा लिया है, आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ सौंफ ली है। गर्मी का मौसम है तो सौंफ अच्छी रहेगी। और एक छोटा चम्मच मैंने खड़ा धनिया लिया है, यानी कि धनिया के बीज लिए हैं। और एक चम्मच ही मैंने यहाँ बटर लिया है। इससे हमारी कढ़ाई पनीर बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो सबसे पहले हम खड़े मसालों को भून लेते हैं। तो यहाँ मैंने पैन लिया है और उसमें खड़े मसाले डाल लिए हैं, लाल मिर्च, थोड़ा सा जीरा, धनिया और सौंफ। इसको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे, यानी कि थोड़े से हम भून लेंगे। आप अगर ड्राई रोस्ट नहीं करें तो आप इसको थोड़ी देर के लिए धूप में भी रख सकते हैं और फिर इसका पाउडर बना लीजिए। लेकिन मैं यहाँ भून रही हूँ। तो दो मिनट लगातार भूनने के बाद अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा करने के बाद इसका पाउडर बना लेंगे। अब उसी पैन में मैंने दो चम्मच यहाँ तेल लिया है। अब मैं प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल के इसमें अच्छे से भून लूँगी, जब तक कि हमारे प्याज अच्छे से हल्के गुलाबी ना हो जाएं और टमाटर सॉफ्ट ना हो जाएं, तब तक हमें भून लेंगे। अब मैंने एक से दो चुटकियां नमक डाल दिया, जिससे टमाटर बहुत ही अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। पाँच से छः मैंने यहाँ काजू लिए हैं, उसे भी डाल देंगे। इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब दो मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, हमारे टमाटर और काजू बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब गैस को बंद करके हम इसे ठंडा कर लेंगे और फिर इसकी प्यूरी बना लेंगे। तब तक हम जो खड़े मसाले हमारे ठंडे हो गए हैं उन्हें हम पीस लेते हैं।
तो चलिए हम इसमें डाल लेते हैं, इसको पीस लेंगे। देखिए मसाले का मैंने पाउडर बना लिया है, इसको अलग निकाल लेंगे। और इसी मिक्सी जार में हम जो टमाटर और प्याज हमने भुने थे उसे हम, ये ठंडे हो गए हैं, इसे भी हम पीस लेते हैं, इसकी एक प्यूरी बना लेंगे। अब मैंने यहाँ पनीर लिया है, उसमें एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है। इसको अच्छे से कोट कर लेंगे, मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और अब उसी पैन में मैंने यहाँ एक चम्मच तेल लिया है, थोड़ा मैं तेल इसमें पहले से बचा हुआ था। अब इसमें हम जो पनीर हमने कोट किया है वो और प्याज के टुकड़े और शिमला मिर्च के टुकड़े हैं वो हम सारे भून लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पनीर थोड़ा सा एक से दो मिनट के लिए चलाकर अच्छे से भून लेंगे। इसको ज़्यादा बिल्कुल नहीं भूनना है, नहीं तो ये बिल्कुल कड़क हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। हमें पनीर को सॉफ्ट ही रखना है, तो इसको सिर्फ एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही पकाना है। इससे पनीर का और मतलब जो kadai paneer हम बना रहे हैं उसका कलर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो एक से दो मिनट हो गया है, ज़्यादा इसको नहीं चलाना, नहीं तो ये टूटने लगेंगे। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसको पलट पलट के अच्छे से भून लेंगे और फिर इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी तेल में जो बच गया हमारा उसी में मैं प्याज और जो शिमला मिर्च के टुकड़े किए हैं वो हम भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, एक से दो मिनट ही हमें इसको चलाना है। इसका कलर चेंज बिल्कुल नहीं करना है। अगर हम ज़्यादा पकाएंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, जो शिमला मिर्च का कलर है वो चेंज हो जाएगा, वो चेंज नहीं करना है। तो एक से दो मिनट ही हमें इसको चलाना है और फिर निकाल लेना है प्लेट में। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल, तेज़ पत्ता डाल दिया है, इलायची, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा। अब इसको भून लेंगे। और अब यहाँ मैं एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी लूँगी। हल्दी ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है क्योंकि प्यूरी का कलर वैसे ही बहुत अच्छा है। और एक छोटी चम्मच यहाँ लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और तुरंत हम जो प्यूरी बनाई है हमने वो डाल देंगे। चलिए डाल देते हैं और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट हम चलाएंगे। अब ढक कर इसे दो मिनट के लिए पका लेंगे और जो हमने मसाला बनाया है उसे डाल लेंगे।
और एक छोटी चम्मच मैं यहाँ नमक डाल लूँगी। एक छोटी चम्मच नमक। नमक हमने पहले भी यूज़ किया है तो आप ध्यान से यूज़ करना। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। अब मसाले हमारे जब तक पकेंगे, कम से कम हमें दो मिनट के लिए इसे ढककर पकाना है। मसाले भी पक जाएंगे और ये प्यूरी तेल छोड़ देगी। दो मिनट हो गए हैं, प्यूरी ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है, देखिए, और मसाले भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे और साथ ही साथ प्याज और शिमला मिर्च के जो टुकड़े हमने पकाए थे वो भी डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। चलिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई पनीर बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बिल्कुल सिंपल तरीके से ही हम इसे घर पर बना सकते हैं। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और पाँच मिनट के लिए अब इसे ढककर पका लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसमें मैं एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल दूंगी और कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ एक चम्मच जो हमने बटर लिया था वो भी डाल दूंगी। आप बटर की जगह दो से तीन बड़े चम्मच मलाई के भी ले सकते हैं या फिर जो फ्रेश क्रीम होती है वो भी डाल सकते हैं। जब हम प्यूरी बनाते हैं या फिर जब हमने ग्रेवी को पकाया था तो उस टाइम हम उसको डाल सकते हैं। चलिए बटर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए इसके ढककर ऐसे ही छोड़ देंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। kadai paneer बिल्कुल तैयार है। देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खाने में तो एकदम लाजवाब है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा, जैसे हम रेस्टोरेंट में खाते हैं बिल्कुल ऐसा। देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में भी और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए आप भी बनाइए और आप बताइए मुझे कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, मुझे कमेंट कीजिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली में, फ्रेंड में, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.